हेलो, आज मैं आपको अपना जो अचेतन मने, अव्यक्त को मन जो है, या सबकॉंश्यस में जो है, उसके पावर को कैसे यूज करना, उसके बारे में मैं आपको बताने होना हुआ हमारे मन के दो भाग होते हैं, हमारे मन के दो भाग हैं, एक जो है उसको बोलते हैं conscious mind और दूसरा जो है उसको बोलते है, subconscious या unconscious mind, conscious mind जो है, वो है एक दशन लोग और subconscious mind है, नव दशन लोग और तेन परसेंट जो है, वो पानी के उपर रहता है, और 90 प्रतिशत इस्सा जो रहता है वो है पानी के नीचे, तो पानी के उपर दिखने वाला जो है, वो है conscious mind और पानी के नीचे जो रहता है, वो है subconscious mind ऐसा समय जो है, अब यह subconscious mind जो है, वो हमें पुरा control करते है, conscious mind या logical है, मतलब कौनसी चीज करना नहीं करना, वातावर में यह संभव है नहीं है, और conscious mind को अनेक इच्छा है रहती है, अनेक विश्यस है, जो है, वाद में जो है, नीड़ है, गरज है, वांट है conscious mind को, और conscious mind यो है वो subconscious mind को कुछ हथ तक control कर सकता है, अगर हमको पुरा control करने वाला, behavior को control करने वाला subconscious mind को काफी बार बोलते हैं, कि मुझे ऐसा लगता है, तो मैंने नहीं करना चाहिए, तो मैंने नहीं करना चाहिए, तो जो हो जाता है, जैसा फर एक्जामपल गुस्सा, गुस्सा आने के बाद में, गुस्से आने वाला जो गुस्सा भाता है, फो एद्मों आपमेन, गउ 멕षं 嗎, दो जो होता है कि गुस्सा नहीं करना, या इह इच्छा एक्श्मांड को रहती है, तो झो tengah जाने है, मगर बहुत समय आ गया, और एगदम reacts हो जाना, जैस बहुता है, brain जो react करता है, और फर फटाल से इकडब वो Wür कर लेगा। लोग कोलती है कि मेरी बहुत इच्छा रहती है कि सुभव उढ़ना और exercise करना या कहीं घुमने निकल जाना और मुझे मेरा वजन तम करना है। इच्छा तो बहुत है मगर subconscious mind जो है वो आखिर करने देंगा नहीं कि उसको को habit नहीं है तो या उसकी इच्छा नहीं सब्सक्राइब नहीं चाहता है कि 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 सब्सक्राइब नहीं चाहता ह किसको अंदर जाने देना और किसको अंदर जाने देने का नहीं, अब यह conscious mind को मतलब बाजू करके, क्या conscious mind जो logical thinking करता है, rational thinking करता है, वो अंदर नहीं आने देंगा thoughts को, तो फिर उसके लिए क्या करना है, conscious mind को यदि हम बोल सके, और conscious mind यही permit किया तो फिर वो subconscious mind टक गयागा, एक बार वो subconscious mind टक चले गया, कोई भीची चली गई, subconscious mind टक, तो फिर अपने behavior उसका आफर आ जाने, तो फिर हमारा मकसद क्या होना जी? तो फिर हमारा मकसद यह होना जी? तो फिर इस subconscious mind टक गई से भी करके पहुशन, तो फिर अब उसके लिए क्या करना है? उसके लिए यदि कोई authority वाला आदमी, जिसको authority है, वो यदि आदमी कुछ बोलता है वो व्यक्ति को तो व्यक्ति मान लेता है, क्योंकि authority वाला person जो बोलता है, वो सीधा conscious mind को बाजू में करके subconscious mind कर चले जाए. मेरा एक डोस मुसे मिला था, वो doctor नहीं है, वो कहीं कर में चली है, और वैसी मैं authority हूँ, मैं doctor हूँ, वैसी मुसे मिला, तो उले गले में कुछ तो की दर्द होता है, वो रस्ते पे मिला तो मैं मजाग मजाग में बुला थे cancel होंगा, तपास करना पड़े, वो conscious mind को छेट करके वो उसके subconscious mind कर चले गया, वो इतना घबरा गया, दो जिनके उसको निन नहीं आए, बात में मुझे बोल रहा था हो, तो उस दिन आपने बोल दिया कि देखो, cancer तो नहीं हुआ, मुझे निन नहीं आए, उनने सब test कर वा लिए, मतलब जब authoritative हो दिया कोई, तो वो पांचस मैंड को बाजू करके subconscious mind में चले जाते है, तो इस काम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, इस काम इस्तेमाल ये कर सकते हैं कि भई जैसा हम अच्छे अच्छे बड़े बड़े जो success कुन लोग है, उनके साथ में रहेके, उनके विचार लेके, उनके चरित्र पढ़के, उनके वीडियोज, उनके बुक्स पढ़के, कैना हमारे सीधा, मतलब वो authoritative है, सीधा हमारे subconscious mind टे गया सकते हैं, तो एक बू हो गया, दूसरा हम बार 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 कोई चीज हैमर करते हैं, तो फिर conscious mind वो hammering को subconscious mind टे गयाने देगे, बार बार यही hammering करते हैं, पर एक जामपल सम्झों, आप जा रहे हैं और हम तो hostel में काफी बार ऐसी मजा करते रह रहते हैं, यह होस्सेल में पढ़ा करते हैं, तो यह कोई चार लोग मिलके हम समभम यह करते थे थे, करते थे कि एक आदे वेक्ते को बिमार गिराना है, और वो बिमार होना चीए, तो कोई वहां से आता है बोलती कि मुरे क्या हो गया, तो चेहरा उतर गया, पर प्राब्लेम तो नहीं है, कि कुछोड मंजाे हिं तो खुछ चा कुछ का के मिल गाता है, तो तो चुलते है रहे गाजू तुझे क्या हो गया, चेहरा टो रटके होँ फिर रहे, क्या होग हो तो पुछत थे थैंडर नहीं हो। इसको रखता है कुछ तो नहीं हुआ मगर यह लोग बोल रहे हैं इसका मतलब मुझे कुछ भी हुआ हुआ हुआ। चवथा वो उसको बोलने के पहले ही वो अपने कमरे में जाके सोता हुआ। तो अभी इसका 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 उसका फरक सबकॉंचसमाइंड में डालता है, उसका फरक सबकॉंचसमाइंड पर पड़ेगा. तो हमको हमारे में ही बादला लाना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा? Visualization, को माध्यानासी बार-बार-बार कलपना चित्र डालना, बार अपॉंचसमाइंड, तो यह बार-बार-बार वा affirmations करता है, visualization करता है, तो वो निकल जाता है, मतलब वो subconscious mind के क्या सकता है? तीसरा जो है, वो है, सम्होन के माद्यम से, hypnotism के माद्यम से subconscious mind चीजे कोचाना या thoughts कोचाना या belief कोचाना. और hypnotism में होता क्या है कि conscious mind को बाजमे किया जाता, relax किया जाता और direct subconscious mind को सूचना या दी जाती है, suggestions दी जाती है, ताकि वो affirmations तुद में देना है, self hypnotism में, या बाहर का hypnotist है, वो hypnotize करके वो उसको बार-बार-बार का suggestion देंगा, और subconscious mind को बहु जाता है. पुलब करते हैं ओने को वह जाएड नियुक्त बता देंगे तो आछे लिए वह लिए वह जाके आ नहीं आप एक को शक्रीद नहीं को जाएड जया देंगे और वह जाते हैं तो subconscious mind तक चीज़े पहुँचाने के लिए एक तो logical, realistic explanations to the conscious mind, पहला चीज, नमबर दो, बार-बार-बार-बार repetitions, और नमबर तीन, सम्मोन उप्चार, मतलब hypnotism, hypnosis करके subconscious mind तक पहुचाने, मतलब जैसा मैंने पहले वादा है कि घर मतलब यह है, subconscious mind, पहारेदार जो है, वो है conscious mind पहारेदार को उमको एक तो बातचित करके, logical बात करके, explain करके, उसको समझाना पढ़ेगा कि हमको घर के अंदर जाने दो, एक तो वो चीज होगे, नमबर दो, बार-बार-बार-बार उसको affirmations यह बार-बार hammering करते रहते हैं, और उसको बोलेंगे तो फिर वो हमको अंदर गर में, या तीसरा, उसका मन जो है, वो कहीं भटक के, मतलब उसको विचलित करते हैं, उसका मन विचलित करके वो इदर बार निकल जाता है, और फिर हम अंदर घर के अंदर हम जा सकते हैं, तो इस तरह से हम subconscious mind की जो power है, 90% of our total mind is subconscious mind, तो वो इसका इस्तेमाल करके, कि ultimately हमको वो कंट्रोल करने वालग होने, सब पांच दमी, तो उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो इस्तेमाल करके, उसका उपयो करके, वापर करके, वहारी जिवन में बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं, तो यह बिमारे का ही लाज़ कर सकते हैं, अधिर ज्यान का लिए के लिए हम आप जब शेयर करेंगे ना तो लोगों को इसके बारे में जानकरी होंगी और लोग भी अपना जीवन अच्छा बिता सकेंगे, वो भी उनका जीवन पारफिली और अबली बिता सकेंगे, तो इसके लिए हम आपको बार-बार तो अलग-अलग वेबसाइट्स या यूट्यू झालग-वेबसाइट्स